नमस्कार दोस्तों, तो आज हम आए हैं एक बार फिर आपके सामने लेकर अपना नया वीडियो, और ये वीडियो हम बना रहे हैं यमुना अथॉरिटी के प्लॉट्स के ऊपर, अ, 120 स्क्वायर मीटर के प्लॉट्स के ऊपर बना रहे हैं। तो सबसे पहले, अ, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करें। हम सभी अपने कमेंट्स का कोशिश करते हैं, जो रिलेवेंट कमेंट्स हों उनका जवाब देते हैं। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट होगा, क्योंकि हमारे सारे वीडियो इन्फॉर्मेटिव होते हैं और आपके फीड्स में आएंगे, आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, तो हमारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहेंगे, तो आपको ढूंढने नहीं पड़ेंगे, आपके फीड्स में ये अपीयर होते रहेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम, आ, जो हमारे 120 स्क्वायर मीटर के जो प्लॉट्स हैं, यमुना अथॉरिटी के प्लॉट्स हैं, इनके बारे में ये वीडियो और सारी डिटेल्स बताएंगे। अगर आप लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट होगा, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम बीच-बीच में प्रोवाइड करा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन-कौन से sectors में ये वीडियो हैं। तो ये वीडियो हमारे, अ, सॉरी, ये जो प्लॉट्स हैं 120 स्क्वायर मीटर के, ये वाले प्लॉट्स आपके, अ, आ जाते हैं 22 डी के अंदर, 17 सी के अंदर और सेक्टर 18 के अंदर और सेक्टर 16 के अंदर भी ये प्लॉट्स हैं। तो वन बाय वन हम इनको कवर करेंगे सारे sectors को और क्या-क्या है। तो अगर 120 स्क्वायर मीटर के प्लॉट देखें तो यमुना, अ, रीजन के अंदर, अ, जो काफ़ी सारे sectors हैं, सबसे पुराने सेक्टर Sector 18 20 है, लेकिन 2009 में जब सबसे पहले प्लॉट आए थे तो केवल 300 स्क्वायर मीटर के ही प्लॉट्स आए थे, उसमें 120 स्क्वायर मीटर के प्लॉट्स नहीं थे। तो 120 स्क्वायर मीटर के प्लॉट सबसे पहले आए थे 22 डी के अंदर और, अ, 2015 के अंदर ये प्लॉट्स आए थे। जब ये प्लॉट्स निकले थे तो इनका प्राइस था 14,250। तो 14,250 का इनका अलॉटमेंट प्राइस था। उस वक्त में 22 डी में करीब 900 प्लॉट निकले थे, जिसमें तीन सौ एक सौ बासठ मीटर के थे और 600 प्लॉट 120 मीटर के थे। वहाँ पे ए और बी दो पॉकेट थे। आज की डेट में तो 22 डी के अंदर 4 पॉकेट हो गए हैं, सी डी भी आ गया है, लेकिन, अ, 2015 में ये लॉन्च हुए थे। उसके बाद 2016 में फिर एक और नया सेक्टर लॉन्च किया अथॉरिटी ने, अ, 17। तो 17 के ए बी सी थे, तो 17 सी में 120 स्क्वायर मीटर के प्लॉट थे। तो ये 2016 के अंदर जब आया 17 सी के अंदर, तब इनका अलॉटमेंट रेट बढ़ गया था, पंद्रह छः सौ बीस के रेट पे अलॉट हुए थे 120 स्क्वायर मीटर के जो प्लॉट थे। फिर ये, आ, उसके बाद 2016 के बाद फिर काफ़ी लंबे टाइम बाद 2019 के अंदर एक स्कीम आई थी, आ, जो सरकार लेके आई थी, वो मल्टीपल प्लॉट्स की थी, सरेंडर प्लॉट्स की इधर उधर। तो 2019 में जब 120 स्क्वायर मीटर के प्लॉट लॉन्च हुए तो उनमें, आ, जो पुराना सेक्टर था सेक्टर 18, उसके अंदर भी ये प्लॉट्स आए। अब सेक्टर 18 में 3 पॉकेट हैं, पॉकेट 8 है जिसके अंदर 120 मीटर है और एक वो 45 मीटर रोड से उसकी कनेक्टिविटी है रिंग रोड के साथ ही, बहुत अच्छा पॉकेट है पॉकेट 8। उसके साथ ही दो पॉकेट और हैं सेक्टर 18 के अंदर, एक, अ, सेवन डी है और एक सेवन ई है, इनके अंदर भी 120 मीटर के हमारे प्लॉट्स हैं।
तो आज की डेट में अगर यमुना में देखें तो 120 मीटर के काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं और आने वाले टाइम में ऑप्शंस बहुत बढ़ेंगे। जैसे क्या था कि पहले 300 मीटर में पंद्रह सोलह हज़ार प्लॉट थे और आज से कुछ साल पहले जो 120 मीटर में केवल एक ही पॉकेट में ट्रांजैक्शंस होती थी, बाईस डी का पॉकेट था, 600 प्लॉट थे, उसमें भी जो रजिस्टर्ड प्लॉट बहुत कम थे। लेकिन धीरे धीरे अब आप देखिए कि अलॉटमेंट जो है बाईस डी में है, बाईस डी के अलावा सी और डी पॉकेट है उसमें भी अलॉटमेंट है, और उसके अलावा सत्रह सी में भी डिलीवरी स्टार्ट हो गई है, वहाँ पे हैं। फिर सेक्टर अट्ठारह में भी काफ़ी पॉकेट डिलीवर हो गए हैं वहाँ पे। तो अब जो 120 मीटर के ऑप्शंस काफ़ी हैं। एक नया पॉकेट सेक्टर 16 भी आया था, मैं बताता हूँ आपको। आ, 2021 में फिर दोबारा प्लॉट आए थे, उस वक्त में 17,400 के प्राइस पे ये लॉन्च हुए थे 2021 में। 2021 में दो स्कीम्स आई थी, एक जो फर्स्ट क्वार्टर में आई थी और एक आई थी लास्ट क्वार्टर के लगभग 2021 में। तो दोनों में ही 120 मीटर के प्लॉट्स निकले थे। तो उसके बाद फिर 2022 में भी स्कीम आई और उसमें 2022 में जो स्कीम आई उसमें एक और नया सेक्टर आया था, सेक्टर 16। तो सेक्टर 16 के अंदर काफ़ी ऑप्शंस थे, एक सौ बासठ मीटर भी था, 120 मीटर के प्लॉट्स आए सेक्टर 16 में। तो अगर मैं डेवलपमेंट की बात करूं तो आ, उस एक चीज़ और दो सौ, दो हज़ार तेईस में और फिर 2024 में भी अभी अभी स्कीम चल रही है। अभी हम हैं सितंबर 2024 के अंदर हैं, अभी ड्रॉ निकलने वाला है, उसमें भी 120 मीटर के प्लॉट्स हैं। 2023 में भी आए थे। 2023 में जो इनका जो अलॉटमेंट रेट था वो लगभग पच्चीस हज़ार के लगभग था, और अभी जो पच्चीस नौ सौ का रेट है, अभी जो स्कीम चल रही है अलॉटमेंट रेट जो है, इसमें भी 120 मीटर के प्लॉट हैं। अब मैं डेवलपमेंट की बात करता हूँ कि कहाँ कहाँ कितना डेवलपमेंट है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बाईस डी। बाईस डी के अंदर लगभग 90% प्लॉट्स डेवलप हो गए हैं, केवल कुछ ही प्लॉट्स ऐसे हैं जो डेवलप नहीं हुए हैं, क्योंकि बाईस डी जो लॉन्च हुआ था वो लॉन्च हुआ था आ, 2015 में ये स्टार्ट हुआ था बाईस डी, और इनके कम से कम मैं चार पाँच साल से देख रहा हूँ प्लॉट फुली डेवलप्ड हैं और काफ़ी प्लॉट्स में काम भी चल रहा है। तो वहाँ पे आ, का, का मतलब बाईस डी के अंदर ट्रांजैक्शंस रजिस्टर्ड प्लॉट्स की संख्या भी काफ़ी है। इसके बाद बाईस डी में जब एक दोबारा स्कीम आई थी, सी और डी पॉकेट हैं, तो उनके अंदर अभी इतना डेवलपमेंट नहीं हुआ है, लगभग 10-20 परसेंट के लगभग डेवलपमेंट हुआ है बाईस डी का जो वाला पोर्शन है। डेवलपमेंट की बात करते हैं तो सत्रह सी जो पॉकेट है जहाँ पे 120 मीटर के प्लॉट है, वहाँ पे लगभग 90 परसेंट प्लॉट्स डेवलप हो गए हैं। सत्रह ही सेक्टर में ए और बी पॉकेट है जहाँ पे अभी बहुत कम डेवलपमेंट हुआ है, वहाँ पे डेवलपमेंट चल रहा है अभी, तो अभी इतना डेवलपमेंट नहीं हुआ है, लेकिन सत्रह सी में लगभग 90 परसेंट डेवलपमेंट हो गया। फिर एक और जो हमारे सेक्टर अट्ठारह में प्लॉट आए थे, सेक्टर अट्ठारह में जो पॉकेट एट, उसके अंदर आपके 120 मीटर के प्लॉट्स आए थे।
उसमें लगभग 60 परसेंट डेवलपमेंट हो गया है। बहुत अच्छा पॉकेट है, पॉकेट एट 45 मीटर रोड से आईजे के बराबर में है, पड़ोस में ही है ये, सीधा 130 मीटर कनेक्ट करता है। उसके बाद सेवन ई पॉकेट है, सेवन ई में थोड़ा कम डेवलपमेंट हुआ है, लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट के लगभग डेवलपमेंट हुआ है, उसमें भी चल रहा है सेवन ई। सेवन ई भी सेक्टर अट्ठारह का पार्ट है। फिर सेक्टर अट्ठारह में ही हमारा जो आ जाता है सेवन डी, सेवन डी में काफ़ी डेवलपमेंट हो गया, लगभग 90 परसेंट डेवलपमेंट सेवन डी में हो गया। 120 मीटर के प्लॉट्स वहाँ पे हैं। काफ़ी लोगों ने वहाँ पे रजिस्ट्री भी करा ली है, अथॉरिटी ने रजिस्ट्री के लेटर भी डिस्पैच कर दिए हैं। देखिए, प्राइमरी जो रूल है वो ये है कि अगर डेवलपमेंट हो जाता है तो अथॉरिटी जो प्लॉट डिमार्केटेड हो जाते हैं, फिर डेवलपमेंट मतलब सीवर का काम हो गया, सड़क का काम हो गया, फिर उनको लेटर भेज देती है। एक चीज़ मैं आपको शायद पता नहीं बताया या नहीं, मैं बताना भूल गया, सारे ही प्लॉट जो मैं कह रहा हूँ यमुना पे, यहाँ पे मिनिमम जो रोड साइज है ट्वेल्व मीटर रोड साइज है, ऑप्शनल रोड साइज एटीन मीटर है और उससे बड़ा भी कई कई जगह आपको 18 मीटर और 24 मीटर पे भी प्लॉट्स मिल जाते हैं। 120 मीटर पे सारे ही प्लॉट आपको 12 मीटर मिलेंगे। जैसे कई जगह Greater Noida या नोएडा में आपने 9 मीटर पे भी प्लॉट देखे, यहाँ पे 12 मीटर से कम कोई नहीं है। अगर 12 मीटर को वैसे फिट में देखें तो आपको लगभग 40 फीट के करीब आपका 12 मीटर की रोड हो जाती है, तो बहुत काफ़ी वाइड रोड होती है। अब हम बात करते हैं resale price की। resale price जो 120 Square Meters के प्लॉट्स का है, आज की डेट में यमुना में लगभग नब्बे हजार से लेके एक लाख रुपए पर Square Meters का रेट है। डिपेंड करता है कि कहाँ प्लॉट है। अगर लोकेशन वाला प्लॉट है तो वो कॉस्टली हो जाता है, पार्क फेसिंग हो गया, अट्ठारह मीटर रोड हो गया या फिर कॉर्नर हो गया तो उसका रोड प्राइस अलग है। नॉर्थ हो गया, ईस्ट हो गया, थोड़ा कॉस्टली है, साउथ है, वेस्ट है, थोड़ा सा कम कम रेट का है ये है। अब हम कंपैरिजन कर लेते हैं एक बार कि YEIDA में मैंने आपको रेट बता दिया है कि लगभग नब्बे हज़ार से लेकर एक लाख रुपए पर Square Meters है। अगर आप Greater Noida में 120 मीटर का प्लॉट लेते हैं तो क्या रेट मिलता है? Greater Noida में कम से कम एक साठ का 120 मीटर का प्लॉट मिलेगा, वो भी आउटर sectors में, जो कोर sectors हैं परी चौक के पास, इनसे नहीं, बाहर वाले sectors में आपको मिलेगा। और यहाँ पे जो रेट आपको मिलेगा कम से कम एक एक लाख साठ हजार रुपये पर Square Meters का आज का रेट है। अंदर वाले sectors में एक, एक अस्सी, एक नब्बे तक भी रेट जाता है और कंप्लीशन वाले प्लॉट्स मिलते हैं वहाँ पे। नोएडा में, वहीं नोएडा में जाएं तो पौने तीन से तीन लाख रुपए पर Square Meters का रेट है। अब हम एक वैसे ही बात कर लेते हैं कि कहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए अगर आप लें तो क्या बढ़िया है, नोएडा, Greater Noida या यमुना। इन्वेस्टमेंट के लिए लिए तो यमुना सबसे बढ़िया है। तो Greater Noida क्यों लोग चूज करते हैं? Greater Noida चूज करते हैं रहने के लिए, क्योंकि डेवलप हो चुका है, काफी डेवलप हो चुका है। थोड़ा सा लोग क्योंकि प्लॉट में इन्वेस्ट करेंगे तो अपने आप ही रहने के लिए भी लेंगे तो कॉस्ट तो बढ़ेगी, तो इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी कुछ लोग Greater Noida में लेते हैं। लेकिन अगर आप प्योरली इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको यमुना में करना चाहिए।
Greater Noida में डिसएडवांटेज क्या है, थोड़ा सा जो लोग दिल्ली के नज़दीक रहना चाहते हैं तो Greater Noida का डिस्टेंस दिल्ली से काफ़ी दूर हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा वहाँ पे प्लॉट तो आपको सस्ता मिल जाएगा लगभग नोएडा के कंपैरिजन में कि एक साठ से लेके एक अस्सी एक नब्बे तक आपको एक सौ बीस मीटर का पर स्क्वायर मीटर में प्लॉट मिल जाता है, लेकिन दिल्ली से डिस्टेंस हो जाता है। लेकिन रहने के लिए बहुत अच्छा Greater Noida, ग्रीन है, पूरा ओपन है, वाइड रोड्स हैं, तो यहाँ पे Greater Noida में भी आप प्लॉट ले सकते हैं। Square Meters जो है, जो YEIDA में भी प्लॉट देता है और Square Meter Greater Noida में भी देता है। तो अगर आपको प्लॉट्स वगैरह चाहिए रीसेल में तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नोएडा, नोएडा में जो प्लॉट है वो लगभग पौने तीन लाख रुपए पर Square Meters से तीन लाख रुपए पर Square Meter तक है। प्राइस लोकेशन के अकॉर्डिंग बढ़ भी सकते हैं। नोएडा में आपको पुराना बसा हुआ है तो वहाँ पे 120 मीटर तो नहीं, वो बहुत कम ऑप्शंस हैं, लेकिन 112 मीटर के काफ़ी ऑप्शंस मिल जाएंगे। वहाँ पे स्टैंडर्ड साइज 112 मीटर का है, तो तीन करोड़, सवा तीन करोड़, साढ़े तीन करोड़ तक के वहाँ पे 112 मीटर का जो प्राइस है पूरे प्लॉट का। और कंप्लीशन ही मिलेंगे आपको नोएडा में मोस्टली। तो नोएडा आप इसलिए चूज करते हैं, दिल्ली के नज़दीक है, पूरा पूरा सैचुरेटेड है, इन्वेस्टमेंट पर्पज से नहीं, लोग रहने के पर्पज से जब चूज करते हैं तो वो नोएडा में अपना प्लॉट देखते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो एक सौ बीस Square Meter के प्लॉट्स के ऊपर। बताइएगा कि कैसा आपको वीडियो लगा, और हाँ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके फीड्स में हमारा वीडियो आता रहेगा। हमारे वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होते हैं, कभी अपने आप ही आपको हमारा वीडियो मिल जाएगा और नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। और हाँ, अगर आप कमेंट्स करेंगे तो रिलेवेंट कमेंट्स का हम ज़रूर जवाब देते हैं। और अगर आप thank you बोलना चाहें तो कमेंट में thanks लिख सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए, बस इतना ही। नमस्कार।